मॉर्निंग। सो आज हम लोग एडिटोरियल में सिर्फ एक ही एडिटोरियल डिस्कस करेंगे क्योंकि बाकी जो दो हैं वो मणिपुर इलेक्शन और पॉलिटिक्स के ऊपर में है और एक और जो है वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, तो जिस वजह से हम लोग आज सिर्फ एक ही The Hindu का एडिटोरियल डिस्कस करेंगे, क्राइसिस ऑन पेनिनसुला, वो भी इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर है कि Korean Peninsula में जो प्रॉब्लम चल रहा है उसके ऊपर। Prelims Related हमने आज आठ पॉइंट्स रखे हैं जिसमें कि Qing dynasty territory जो है वो आप ये बहुत कम आपको मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा हो सकता है। Qing डायनेस्टी के बारे में आज पढ़ेंगे, एक्चुअली क्या है वो चाइनीज़ टेरिटरी है, गलवान वैली से रिलेटेड है, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर Khelo India क्या है स्कीम, वो आज न्यूज़ में है तो उसको एक बार देखेंगे। Coal in India (Map) के थ्रू देखेंगे कितने जगह पे कोल है, किस तरह के किस टाइप के कोल्स हमारे पास अवेलेबल होते हैं। Types of coal present in India, Pradhan Mantri street vendors Atmanirbhar Nidhi scheme, R I C, Korean peninsula, ministry of coal. In news जो है और बाकी जो न्यूज़ में अभी आज एक्स्ट्रा है जो आपको जानने की ज़रूरत है, उसमें सबसे पहले देखेंगे लद्दाख फे, लद्दाख फेस ऑफ में जो अभी सर्वदलीय मीटिंग हुई थी कल, उसके ऊपर जो पूर्व प्रधानमंत्री है श्री Deve Gowda, उन्होंने लेटर लिखा है प्रधानमंत्री को, बधाई भी दिया है और कुछ आगे क्या करना है उसके बारे में बताया, तो इसको थोड़ा सा देख लेंगे। दूसरा जो सर्वदलीय बैठक हुआ था उसी से रिलेटेड है कि उस मीटिंग में क्या-क्या हुआ था एक्चुअली। हम ये नहीं पढ़ेंगे कि पार्टी मेंबर्स ने क्या-क्या, किसने क्या बोला, किसने कहाँ का कहानी सुनाया, वो सब नहीं पढ़ेंगे। एक्चुअली क्या प्रोसेस हुआ था, क्या फॉलो हुआ था प्रोसेस, वो जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। उसके बाद थर्ड जो नंबर है, gains from coal mines auction uncertain. Coal mines जो इंडिया में आपको पता है कि कॉमर्शलाइज करने का भी बात हुआ है कुछ दिन पहले, जो निर्मला सीतारमन एफएम आकर कुछ बताई थी जब, तो कॉमर्शलाइजेशन होना शुरू हुआ था। पहले होता था हमारे यहाँ, डेकेड्स बाद फिर से शुरू हुआ है, तो वो जब चालू होने वाला है उसके ऊपर इन्वायरमेंटल कंसर्न्स है, उसके ऊपर ये आर्टिकल है, काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। कुछ पॉइंट्स मिलेंगे, कुछ मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी उसमें जोड़ा है। और जो मैप्स के थ्रू देखेंगे कहाँ कहाँ पे कोल माइंस हमने इंडिया में अवेलेबल है, और ये पूरा होलिस्टिक, सिर्फ इन्वायरमेंट, इसमें आर्टिकल में सिर्फ इन्वायरमेंट के बारे में लिखा है, हम लोग सिर्फ इन्वायरमेंट नहीं और बाकी होलिस्टिक व्यू भी देखेंगे किससे इससे क्या प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस है। अच्छा आर्टिकल है। Next, China claims whole of Galwan valley, जो चाइना न्यू मैप जो अभी वो दिखा रहा है, बता रहा है, और जो बाकी एजेंसी से हम लोग को पता चल रहा है, तो वो ये क्लेम कर रहे हैं कि हमें पूरा का पूरा गलवान वैली जो है वो उनका ही है। तो ये इसके ऊपर हम लोग मैप के थ्रू पढ़ेंगे कि उनका मैप क्या है और हम लोग किस तरीके से आगे लेके चल रहे हैं, हमारे एफएम ने उनको क्या बताया, उनके एफएम ने क्या कहा, तो वो सारा कुछ हम लोग पढ़ेंगे अभी। सिक्स्थ है कि आ, july एंड से स्ट्रीट वेंडर्स को लोन मिलना शुरू हो जाएगा। अभी june से वो उसके प्रोसेसिंग शुरू हो गई है और स्ट्रीट वेंडर्स को लोन दिया जा रहा है ताकि वो अपना जो लॉकडाउन के बाद अभी अगर उनका कुछ सेविंग्स होगा, अगर वो ख़त्म कर दिए होंगे तो उसको किस तरीके से वो फिर से अपना जो दुकान है उसको रिकंस्ट्रक्ट करके स्टैंड अप कर पाए। तो छोटा सा आर्टिकल है, वो पढ़ लेंगे, एक स्कीम के बारे में आपको पता चलेगा। नेक्स्ट शुरू करते हैं फर्स्ट एडिटोरियल जो है Korean Peninsula में, जैसे आपको पता होगा कल न्यूज़ में आया था कि लाइसन ऑफिस बॉर्डर पे जो है, लाइसन ऑफिस मतलब क्या होता है, कुछ दिन पहले हमने लाइसेंस नेवी भी पढ़ा था। लाइसन वर्ड का मतलब होता है जो संगठित करे, जो एक दूसरे के बीच में कड़ी बने। तो लाइसन ऑफिस जो था आपका नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में, तो उसको वहाँ के जो नॉर्थ कोरिया के जो जो तानाशाह हैं किंग योंग योंग, तो उन्होंने उस चीज़ को ब्लास्ट करवा दिया है, उड़ा दिया है। और ये जो अभी घटना हुई है तो एक्चुअली जो ये राइटर हैं वो ये कह रहे हैं कि पिछले साल, पिछले दो साल पहले जो ट्रंप के साथ उन्होंने नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में थोड़ा सा दोस्ती करवाने का आ, सोचा था, उसके बाद से उन उन्होंने बहुत सारा कुछ नहीं किया है। तो ये जो लेटेस्ट क्राइसिस है वो हो सकता है कि नॉर्थ कोरिया का ऐसा होगा कि अब उनकी तरफ जो ध्यान नहीं दे रहे हैं और यूएस जो है कि जो भी वो एजेंडा वो प्रॉमिस करके गए थे उसके ऊपर कुछ भी अब बातचीत नहीं चल रही है, और ये जो अभी यूएस रिजीम है वो भी वो हटने भी वाली है, दूसरा फिर से कोई आएगा तो फिर से पता नहीं उनका क्या मिजाज होगा। तो उस तरीके से वो हो सकता है कि जो नॉर्थ कोरिया के जो जो लीडर हैं वो अपना जो उनका ध्यान जो है पूरे वर्ल्ड का वो अपने तरफ लेके जाना चाह रहे हैं, ताकि वो चाहते हैं कि फिर से जो बात रुक की गई थी और जो सैंक्शन जो लगा हुआ है नॉर्थ कोरिया के ऊपर में, बहुत सारे सैंक्शन जो यूएसए लगा के रखा है उसको हटाया जाए। एक्चुअली पिछली बार जब वो आए थे बातचीत हुई थी तो इसी बात पे हुआ था कि आप अप, उन्हों वो जो है मिसाइल टेस्टिंग कर रहे थे उस टाइम पे। अभी भी मिसाइल कुछ दिन थोड़ा दिन पहले उन्होंने वार्निंग दिया था कि हम उड़ाएंगे अभी। तो ये मिसाइल जो टेस्टिंग हो रहा था और वो न्यू, न्यूक्लियर वेपन बनाने का ऐसा धमकी दी कि हम न्यूक्लियर वेपन बना रहे हैं, और बहुत सारे मिसाइल जो है वो जापान के ऊपर से भी क्रॉस करवाए थे। तो जिस वजह से वहाँ से जापान जो है एलाई है, साउथ कोरिया जो है वो भी एलाई है, डॉलर चलता है साउथ कोरिया में। तो कोरिया तो यहाँ आपका यूएस के जो प्राइम जो है प्रेसिडेंट है वो आ करके और इस मामला को जो सर, मतलब थोड़ा रफा दफा करवाए थे अपने मतलब से। लेकिन वो जब आए थे उसके बाद से फिर जो बातें होनी थी वो सब रुक गई हैं। एग्रीमेंट जो है वो बिल्कुल उसके बाद उसको वो रिज्यूम नहीं किए, क्योंकि उनका ये कहना था कि हमें बिल्कुल पुख्ता सबूत चाहिए कि अब दोबारा से आप फिर से न्यूक्लियर वेपन बनाना शुरू नहीं करेंगे, और आप जहां बना रहे हैं हमें हमारे यहाँ पे से जो पार्टी जाएगा उसको दिखवाइए कि हम यहाँ पे इसको डी न्यूक्लियराइज कर दिए हैं। तो इस बारे में फिर वो जो नॉर्थ कोरिया है वो भी इस बारे में कुछ बोला नहीं, आगे कुछ बढ़ाया नहीं बात, और फिर यूएस भी जो है अपने तरफ से सारा कुछ बात जो है वह मामला ठंडा कर दिया। इससे ज़्यादा बिल्कुल वर्स क्या हो गया अभी फ़िलहाल, वर्स ये हो गया कि यूएस और साउथ कोरिया कुछ दिन पहले जो रूटीन जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज जो होता है उनका वार्षिक या द्विवार्षिक जो होता है दो साल में एक बार, वो उनका अभी कंडक्ट हो गया। तो जिस वजह से उनकी और थोड़ी सी वो हो गई होगी, तो जिस वजह से अभी वो अपना फिर से ध्यान खींचने की कोशिश कर रहे हैं। चा, वो चाह रहे हैं एक्चुअली, राइटर तो यही कहते हैं कि वो चाह रहे हैं एक्चुअली कि फिर से सैंक्शन के ऊपर बात चले और हमारे ऊपर से सैंक्शन हटे। नेक्स्ट आर्टिकल है स्ट्रीट वेंडर्स को जो है कि july से लोन मिलना शुरू हो जाएगा। आ, ये स्मॉल लोन्स मिलेगा एक्चुअली सिर्फ दस हज़ार तक मिलेगा। और ये इकोनॉमिक रिलीफ पैकेज जो अभी हमारा आया था, तो union housing and urban affair ministry के थ्रू के थ्रू जो फ्राइडे को ये रिलीफ पैकेज के बारे में बातचीत हुई है अभी, और जो मिनिस्ट्री है उसने मेमोरेंडा साइन कर दिया है small industries development bank of India के थ्रू, वो जो है वो इसका इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी बनेगा। और स्कीम का नाम है पीएम स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि स्कीम, और इसको एक और सम्मान निधि करके कहते हैं वो। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि क्या कहते हैं एक्चुअली, तो क्योंकि इसका दो नाम है, किसी भी एक नाम से आपके एग्जाम में वो आ सकता है। मैंने एक हिंट दिया है आपको, आप उसको सर्च करोगे, सिर्फ ये भी नाम अगर सर्च करोगे तो आपको आ जाएगा। तो सर्च करने से आपको बिल्कुल ये चीज़ याद हो जाएगा कुछ दिन, थोड़े दिन ज़्यादा तक। मैं इसे बता दिया तो हो सकता है कि आप कुछ दिन बाद भूल जाओगे, खुद से सर्च करोगे टाइप करके तो हो सकता है कुछ दिन तक याद आएगा। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना। IT portal for the scheme to be launched in last week of June. तो मतलब आईटी पोर्टल किसको लेना है लोन, किसको नहीं लेना है, वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं लोग। और जो लोन मिलना शुरू हो जाएगा आपको july के स्टार्टिंग से, और दस हज़ार तक ये पैसे जो कैपिटल है वो लोन मिल सकता है। और ये दस हज़ार जो है उनको एक साल के अंदर इंस्टॉलमेंट के थ्रू चुकाना है। नेक्स्ट आर्टिकल कोल माइंस के ऊपर है, जो हमने बताया था कि अभी एनवायरनमेंट के ऊपर मुद्दा उठ रहा है, तो ये आर्टिकल है एनवायरनमेंट के ऊपर ही है। कॉमर्शलाइजेशन जो हो गया है आपका कोल माइंस का, पहले हुआ करता था, गैंग्स ऑफ वासेपुर देखे होंगे आप तो उनको आपको याद होगा, जो रामाधीर सिंह था उसका एक कोल माइंस था। तो उसके बाद फिर को उसमें मूवी में भी बताया है कि वो कोल माइंस फिर प्राइवेटाइजेशन जो है वो ख़त्म हो गया, पब्लिक हो गया सारा कुछ, तो उनका फिर वो दूसरा धंधा करना शुरू कर दिए थे। तो बहरहाल आर्टिकल के ऊपर आते हैं। आर्टिकल कहता है कि gain from the coal mine auction uncertain, जो बेनिफिट हुआ है कोल माइन से, हमारा प्रपोजल कि ऑक्शन होगा 41 कोल माइंस का अभी कुछ दिन में, और यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर मिनिस्ट्री जो है उनके आ, उनकी मतलब ये अभी रिन्यूएबल पावर जितना भी जिस तरीके से वो लोग इम्प्लीमेंट करते हैं और जितना भी कॉस्ट आता है वो सबसे थोड़ा सा ये महंगा तो पड़ेगा, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए ये बहुत ज़्यादा अनिवार्य है क्योंकि अ, अभी जो स्लो डाउन हो गया है हमारा मार्केट, तो इससे क्या है कि अब कॉमर्शलाइजेशन जो किया है 41 कोल माइंस का जब ऑक्शन हो रहा है तो करंट कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो है हमारे हमारे इकोनॉमी के अंदर आएगा। और क्योंकि कोल माइंस अगर आपका बिक रहा है, मतलब लीज पे आप दे रहे हो, तो काफ़ी ह्यूज अमाउंट में जो है पैसे इन्फ्यूज़ किए जाते हैं इकोनॉमी के अंदर, तो उससे हो सकता है कि काफ़ी अच्छा एक सुधार हमारे इकोनॉमी के अंदर आ जाएगा, जिस वजह से इसको इम्प्लीमेंट करने का सोचा है। फिर चैलेंजेस जो है ये हम लोग अपने तरफ से पढ़ रहे हैं, ये आर्टिकल में नहीं है, थोड़ा सा आप देख लीजिए और क्या-क्या चैलेंज है। ओपनिंग ऑफ कोल सेक्टर अगर हम ओपन करते हैं तो इससे क्या होगा, कंपटीशन बढ़ेगा इस सेक्टर में। तो इससे क्या है, अभी फ़िलहाल जो है कि गवर्नमेंट में मोनोपोली चल रही है, तो मोनोपोली अभी फ़िलहाल मोनो मतलब सिर्फ गवर्नमेंट ही इसको हैंडल करती है, कोई प्राइवेट कंपनी नहीं है। तो इसमें क्या है कि थोड़ा ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी भी नहीं है, वही पुराना स्टाइल में है, तो एफिशिएंसी थोड़ा कम है। हो सकता है कि अभी जो न्यू अगर कॉमर्शियलाइजेशन का कर देंगे तो प्राइवेट कंपनी जब आएंगी तो उसको और नई तरीके से न्यू न्यू टेक्नोलॉजीज़ के थ्रू निकाल कर हो सकता है प्रोडक्शन बढ़ा दे। और अभी हम लोग फ़िलहाल बहुत सारा कोल जो है वो इम्पोर्ट भी करते हैं, दूसरे कंट्री से मंगवाते हैं, तो वो सब इम्पोर्ट इम्पोर्ट करने का जो सीन है वो हमारा हो सकता है आगे चल के ख़त्म हो जाए। चैलेंजेस क्या है इसमें कि प्रोसीड्योर डिले है, कि इसका जो जो अभी प्रोसेसिंग में उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। क्लाइमेट चैलेंज तो है ही कि क्लाइमेट में अभी तो फ़िलहाल चल रहा था आपका गवर्नमेंट का, तो गवर्नमेंट में इतने सारे सैंक्शंस होते हैं कि गवर्नमेंट उन सैंक्शन सैंक्शंस को वो पास ओवर ओवर पास नहीं कर सकता। लेकिन प्राइवेटाइजेशन में ऐसा हो सकता है कि वो जो आसपास के जो जंगल है, क्योंकि जहाँ पे भी कोल है, जैसे झारखंड में है, छोटा नागपुर प्लेटो में, आपका महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गोदावरी बेसिन, ये सब सब जगह पे जो है वो सब जगह पे आपका बिल्कुल घने फॉरेस्ट के आसपास में है, तो वहाँ पे यही इन्वायरमेंट वाले लोग को डर लगता है कि अगर प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा तो उसके अगर आसपास में वो अगर कॉलोनीज़ बसाने लग जाएंगे, जैसे जो भी कंपनी वहाँ पे आएगी अगर आसपास में कॉलोनीज़ बसाएगी, या फिर वैसे भी जब वो थोड़ा हैवी इंड, इंड, वो इंडस्ट्री उसमें लगाएगी, न्यू आपके उसके अंदर अपरेटस आएंगे, सब कुछ आएगा, तो वहाँ का जो आसपास का जो जनजाति है उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। हेल्थ कंसर्न्स तो है ही, ह्यूज अमाउंट में निकालेंगे तो कोल ऐश निकलता है, और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि जब भी कोल माइंस होता है तो उसके सामने काफ़ी ह्यूज अमाउंट में डस्ट और माइक्रोन पार्टिकल्स में डस्ट निकलता है। और फिर लेबर स्टैंडर्ड्स वो किस तरीके से रखेंगे, वो उनको वेजेस देंगे नहीं देंगे, माइंस के अंदर जाएंगे तो फिर क्या पता कोई अगर मान लीजिए किसी का डेथ हो गया तो उनकी क्या प्रॉब्लम मतलब प्रोसीजर रहेगी नहीं रहेगी। अभी सरकारी में तो बहुत अच्छा चल रहा था। तो ये सब जो है कुछ छः सात जो है वो चैलेंजेस हैं, काफ़ी चैलेंजिंग चैलेंजेस है। हो सकता है एक दो दिन में एडिटोरियल भी आए, हम लोग उसको और अच्छे से डिस्कस करेंगे। फिलहाल इतना ही आप समझिए। और इसके फ़ायदे क्या क्या हैं कि एफिशिएंट कोल मार्केटिंग हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा कोल का प्राइस, एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा थोड़ा सा, रिड्यूस हो जाएंगी आपकी कोल इंपोर्ट्स जैसा हमने बताया, मार्केट जो है टेक्नोलॉजी बूस्ट होगा बहुत, हो सकता है कहीं दूसरे कंट्री से अगर कोई यहाँ पे आए तो भाई टेक्नोलॉजी लेकर के आएगा, और इन्वेस्टमेंट जो है वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा। अभी फ़िलहाल जो है वो क्विक स्टार्ट हो जाएगा हमारा इकोनॉमी, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है। फॉर्मर इन्वायरमेंट मिनिस्टर जो, जो चेयरमैन थे पार्लियामेंट स्टैंडिंग कमेटी के जयराम रमेश, उन्होंने ये पत्र लिखा है अभी environment ministry of environment ministry जो है हमारे प्रकाश जावड़ेकर उनको। तो वो ये कह रहे हैं कि ओपनिंग ऑफ कोल माइंस की वजह से आपका जो डेंस फॉरेस्ट है उसको ट्रिपल डिजास्टर हो जाएगा। पहला कि वो इन्वायरमेंट कॉस्ट आपका बढ़ जाएगा, दूसरा कि वैल्यूएबल फॉरेस्ट जो है वो ख़त्म हो जाएगा, तीसरा कि आपकी पब्लिक का हेल्थ डिप्लीट हो जाएगा, मतलब उनको ख़राब होने लग जाएगा धीरे धीरे, सांस लेने में प्रॉब्लम है, सारा कुछ होने लग जाएगा। टेक्निकल एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि देखिए इतना ज़्यादा प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए, क्योंकि कंपनीज जितने भी हैं वो सारे के सारे कंपनीज उतने आएंगे नहीं अभी, क्योंकि इसके ऊपर इतना सारा प्रॉब्लम मतलब सैंक्शंस लगा हुआ है कि आप ये नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते। जैसे फर्स्ट सैंक्शन की आपको फॉसल फ्यूल बहुत कम जलाना है, और और ये इसके अंदर जो फ्लाई एशेस निकलेगा उसके लिए आपको प्रोसेसर रखना है। आपके पास क्लाइमेट कमिटमेंट्स हैं कि आपको ये चीज़ इतना नहीं चलाना है, वो चीज़ इतना नहीं चलाना है, सब कुछ देख के चलना है। आपको जो रेसिड्यू निकलेगा वो कोल जो जब जलाएंगे तो उसके बाद जो रेसिड्यू निकलेगा उसको भी प्रोसेस करके और मार्केट में डालना है, या फिर अगर उसको डिस्पोज करना है अच्छे जगह, जैसे हो सकता है कि फर्टिलाइजर्स कंपनी या फिर सीमेंट मेकिंग कंपनी को ही बेचना है आपको, तो इस तरीके के वहाँ पर प्रोविजंस है, बहुत सारे लाइसेंसिंग्स है, रेड टेपिज्म है। तो ये सब की वजह से हो सकता है कि जो कंपनीज़ हैं वो उतना ज़्यादा इंटरेस्टेड ना हो इसके अंदर आने में, वो ऐसा एक्सपर्ट कहते हैं। एक्सपर्ट का ये भी मानना है कि जितने भी डेंस फॉरेस्ट हैं उनको ओपन करने के लिए सरकार तो नहीं मानेगी, क्योंकि अगर प्राइवेट कंपनी भी आती है तो ये सिर्फ आप मान के चलिए कि सरकारी से प्राइवेट के तरफ एक ओनरशिप शिफ्ट हो रहा है, ओनरशिप जो है कि वो दिया जा रहा है सरकार से लेके प्राइवेट की तरफ, और फॉरेस्ट को कोई क्षति नहीं पहुंचाया जाएगा, क्योंकि वो जो फॉरेस्ट एरिया रहेगा वो सरकार का रहेगा और सरकार के अंडर रहेगा, और उसको काटने या फिर कुछ करने से पहले उसको लाइसेंस लेना पड़ेगा, उसको मंजूरी लेना पड़ेगा। तो फिलहाल तो वो चीज़ जो आपका एनवायरनमेंट वाला जो फंडा है वो अभी जायज़ नहीं लग रहा है। और दूसरा एक और बात ये कहते हैं कि पूरे ऑल ओवर इंडिया में ऐसा है कि पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट जो हुआ था 2015 में, उसके हिसाब से ऐसा था कि 2030 तक आपकी जितने भी जो एनर्जी प्रोडक्शन हो रही है उसमें 60% ही होनी चाहिए जो कि कोल के थ्रू थर्मल पावर प्लांट मान लीजिए अगर आप लगाए हैं तो उसमें कोल के थ्रू आप उसमें ऊर्जा प्रदान कर रहे हैं, बाकी जो 40% है वो आपका रिन्यूएबल एनर्जी होना चाहिए। तो अगर ये आपका आता भी है कोल का, अगर खपत भी होता है तो खपत कितना होगा? अगर आपको 40% जो रखना है रिन्यूएबल एनर्जी से, सिर्फ 60% ही चलाना है कोल से, तो ऑब्वियस सी बात है, और 2030 आने में ज़्यादा टाइम नहीं है, सिर्फ 10 साल है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा तो थर्मल पावर प्लांट इंडिया में लगाएगा नहीं, तो जिस वजह से इनकी खपत उतनी होगी नहीं। तो इस वजह से अभी आगे पता नहीं क्या होगा नहीं होगा, लेकिन फ़िलहाल तो राइटर यही कह रहे हैं कि खपत नहीं होगी। और फिर नेक्स्ट पॉइंट ये कहते हैं कि 41 ब्लॉक्स है टोटल, जिसमें से कि 34 जो है वो फुल्ली एक्सप्लोर्ड हो चुका है, उसमें बिल्कुल बहुत सारा खनन उसमें पहले हो चुका है, वो बिल्कुल गड्ढा वड्ढा करके उसमें तालाब बन चुका है। लेकिन अभी कुछ जो बचे हुए हैं, 4 जो हैं वो बिल्कुल नए हैं, उसको एक्सप्लोर करना बाकी है, जो कि वेबसाइट ऑफ कोल मिनिस्ट्री है वो ये बताती हैं। और जो ब्लॉक्स है एक्चुअली वो महाराष्ट्र, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में, अभी हम मैप में भी देखेंगे इसको, वो इसमें है। और एक रिपोर्ट आया था अभी कुछ दिन पहले march में, कार्बन ट्रैकर के थ्रू, ये कंसल्टेंसी फर्म है, इसने बताया था कि 60% जो ग्लोबल कोल पावर्ड प्लांट है, मतलब अगर मान लीजिए कोई प्लांट है, कोई सा भी कंपनी है, थर्मल पावर प्लांट है, कोई भी अगर अगर है, तो 60% ग्लोबली जो जितना भी कम ऐसा ऐसा प्लांट है उसके अंदर अगर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं या फिर कुछ भी अगर वो एनर्जी वहाँ से निकाल रहे हैं, तो उसमें उनका जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा लगता है कोल के थ्रू वर्सेस रिन्यूएबल एनर्जी। अगर वो रिन्यूएबल एनर्जी विंड या फिर सोलर एनर्जी के थ्रू वही चीज़ काम करते तो उसमें उनका खर्चा जो है वो कम आता, लेकिन कोल के साथ उनको थोड़ा ज़्यादा आता है। सेम इंडिया को भी ये प्रॉब्लम है, 80 बिलियन डॉलर करीब करीब 5 ट्रिलियन रुपीज़ में आता है वैल्यू, उतना का रिस्क आदमी आज के डेट में इंडिया लेके चलता है 337 गीगावाट कोल पावर को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, जबकि 29 गीगावाट जो है फिलहाल प्लान्ड है और 222 gigawatts existing coal capacity India के पास है, जो कि करीब करीब 51% कॉस्ट ज़्यादा लगता है। अगर उतना बनाता 51% कम लगता हमको कॉस्ट अगर हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू ये चीज़ को बना पाते। फिलहाल ये भी है कि एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री भी थोड़ी अपनी तरफ से थोड़ा सा वो काम चोरी कर रही है कि ये एक प्रोविज़न लेकर के आना था कि थर्मल पावर प्लांट में जितना भी है उसमें सल्फ़र जो एमिशन होता है उसके ऊपर फ़िल्टर लगाएं सारे थर्मल पावर प्लांट में, और वो जो एमिशन है उसको रोकें और उसको जो है कि जितने भी इन्वायरमेंट में फैलने से वो रोके। लेकिन इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री जो है वो डेट को है बार बार पोस्टपोन करते जा रही है, वो चीज़ को वो लागू नहीं कर रही है कि बिल्कुल जो स्ट्रिक्ट लॉ, क्योंकि आप स्ट्रिक्ट लॉ बनाएंगे उसको कम से कम 3 4 5 महीना लगेगा इम्प्लीमेंट करने में, और आप अभी अभी से ही डेट पोस्टपोन कर रहे हैं, अभी से नहीं कितना दिन पहले से, तो पता नहीं कब ये जाके इम्प्लीमेंट होगा। करंट डेडलाइन जो है वो 2022 है। Centre for science environment wants 70% of the coal plant will not meet its standard even by that day. ऐसा लगता है उनको कि 70% जो कोल प्लांट है वो 2022 तक तो भाई ये सारा कुछ जो है वो नहीं अचीव कर पाएगा। ये है हमारा मैप जिसमें आप देखिए सारा कुछ कोल जो कोल से रिलेटेड है, दामोदर वैली नंबर लिखा हुआ है। आप PDF डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से, उसमें G K monk dot com करके नाम है टेलीग्राम चैनल का, और उसका जो लिंक है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। स्लैश THE Hindu 365 करके आता है वो, आप उसमें सर्च कर लीजिएगा, ये डाउनलोड कर लीजिएगा PDF वहाँ से। तो इसमें आप देखिए नंबर वाइज दिया हुआ है actually, Damodar valley, Koel valley, Son valley, Mahanadi valley. तो ये सारा कुछ जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और सीरीज़ वाइज भी आ सकता है। कभी-कभी एग्ज़ाम में जो है कि सीरीज़ वाइज पूछ देते हैं, ऐसे पूछ सकते हैं कि आपको कि इधर से इधर जो जा रहा है उसका नाम पूछ लेंगे, या फिर ये पूछ लेंगे कि जैसे यहाँ पे छोटा नागपुर प्लेटियो का दो तीन आपका पूछ लेंगे, दामोदर वैली से लेके गोदावरी वैली वैली जो है वो उसके बीच में कितने स्टेट आते हैं, तो ये सब भी पूछ सकते हैं। ये सब क्वेश्चन काफ़ी हैंडी हो जाता है, इसको आप बिल्कुल प्रैक्टिस कीजिएगा, ज़्यादा नहीं है, 17 तो बस खाली है। तो कश्मीर में भी देखिए यहाँ पे भी आपका जो है वो कोल मिलता है, आपका ये राजस्थान में थोड़ा बहुत कोल मिलता है, फिर आपका ये गोदावरी बेसिन तो है ही, थोड़ा बहुत महाराष्ट्र और ये भोपाल के पास में ये थोड़ा बहुत मिलता है, ज़्यादा नहीं है, गुजरात और सॉरी गुजरात और मध्य प्रदेश के बीच में। तो ये ये बिल्कुल बहुत अनिवार्य है, आप इसको आज के ही आज डाउनलोड करके, और बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आधा घंटा में हो जाएगा, इसको क्लियर कर लीजिए। नेक्स्ट चलते हैं, कोल, मिनिस्ट्री ऑफ कोल क्या है। सबसे पहले इसमें इम्पोर्टेंट क्या हो जाता है कि इसके ऑफिस होल्डर अभी कौन है, तो पीयूष गोयल एमओएस जो है ministry of state independent charge में, वो अभी फ़िलहाल इसके ऑफिस होल्डर हैं। और इनके नीचे जो है मिनिस्टर मिनिस्टर्स और रिस्पॉन्सिबल जो है प्रहलाद जोशी, वो कैबिनेट मिनिस्टर हैं। और तो फ़िलहाल कोल मिनिस्ट्री जो है हमारी ministry of government of India के अंदर आती है, हेडक्वार्टर जो है उसके दिल्ली है, और पोर्टफोलियो जो है वो कैबिनेट मिनिस्टर प्रहलाद जोशी के अंतर्गत है। हेडक्वार्टर जो है वो शास्त्री भवन राजेंद्र नगर, ये तो खैर इंपॉर्टेंट नहीं है। Next, Khelo India centre plan 1000 districts. तो इसमें 1000 डिस्ट्रिक्ट के अंदर आपके इंस्टीट्यूशंस खोले जाएंगे स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के द्वारा, लेकिन फ़िलहाल पहला फाइनेंशियल ईयर जो अभी ये चल रहा है उसमें सिर्फ 100 खोला जाएगा। प्रोविज़न क्या है, इंश्योर करवाना लाइवलीहुड फॉर्मर स्पोर्ट्स प्लेयर को। जो भी कोई स्पोर्ट्स प्लेयर है अगर पहले वो खेला है तो उसको आ, इसके अंदर इन्वॉल्व करना है ताकि उसका आगे चल के रोज़गार बने। वो इसलिए करना है कि किरण रिजिजू जो हमारे मिनिस्टर हैं उनका ये कहना है कि बहुत सारे स्पोर्ट्स में जो जो पेरेंट्स हैं वो भेजते नहीं अपने बच्चों को, कि उनको लगता है कि जब तक ये स्पोर्ट्स खेलेगा तब तक तो ठीक है, स्पोर्ट्स खेलने के बाद क्या करेगा, रिटायरमेंट के बाद क्या करेगा, कहीं कोचिंग देगा बच्चा को, वैसे ही पढ़ाएगा, मतलब खेलने सिखाएगा, तो उसमें कितना ही कमा पाएगा। तो जिस वजह से एक अच्छा लाइवलीहुड नहीं दिखता उनको फ्यूचर में, तो जिस वजह से वो लोग ये चीज़ काम नहीं अपने बच्चों को भेजते नहीं, और इंडिया जो है वो लैक करता है पीछे स्पोर्ट्स में, ओलंपिक में। तो ये अगर हम प्रोविज़न कर देंगे तो इसमें क्या है कि सिर्फ और सिर्फ स्पोर्ट्स पर्सन ही उस उस वाले सेंटर में ट्रेनिंग दे सकते हैं, उसको मालिकाना उसका हक हो सकता है उनको। तो अगर ये प्रोविज़न रहेगा तो उनकी लाइवलीहुड का एक काफ़ी अच्छा मुद्दा हो जाएगा। शॉर्टलिस्ट उन्होंने किया है फॉर्मर प्लेयर्स को और उनको डिवाइड किया है चार ग्रुप्स में कि ये ये लोग इसके अंदर एलिजिबिलिटी आ सकता है उनका। कौन कौन सा? पहला ये है कि वो मेडलिस्ट हो सकते हैं Khelo India गेम्स के अंदर, नेशनल चैम्पियन या फिर आपका रीजनल चैम्पियन हो सकते हैं। और फिर मेडलिस्ट हो सकते हैं आपके यूनिवर्सिटी गेम्स में, यूनिवर्सिटी गेम्स में भी अगर वो मेडलिस्ट हैं तो भी वो अपना कर सकते हैं। पार्टिसिपेंट हो सकते हैं नेशनल गेम में अगर, या फिर के आई जी गेम्स में अगर वो पार्टिसिपेंट हो हो रखे हैं पहले से तो वो वो भी रह सकते हैं इसमें। और अगर वो इंटरनेशनली कंपटीशन में रिकॉग्नाइज्ड हैं किसी भी तरीके से तो तो फिर उसके बाद वो भी इसके अंदर एलिजिबल हो सकते हैं। N I S certific certified coach जो हैं वो जम्मू कश्मीर और अंडमान निकोबार आइलैंड और लद्दाख में भी जो है कि वो एलिजिबल होंगे, अगर वहाँ पे भी उनको खोलने का है फ्यूचर में इम्प्लीमेंटेशन करके वो वहाँ पे खोल सकते हैं। लद्दाख से भी हमारे इंटरनेशनल प्लेयर्स निकलते हैं। अभी आइस हॉकी टीम वहाँ से जो गर्ल्स आइस हॉकी टीम है वो आगे आई थी। नेक्स्ट देखिए कि और क्या कहता है कि लाइवलीहुड जो है आ, सिर्फ इससे लाइवलीहुड ही नहीं बनेगा, फिनेंशियल ग्रांट्स भी हम लोग देंगे जिसके अंदर कौन कौन से स्पोर्ट्स सम्मिलित हैं, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्पोर्ट्स का जो है कि ऑप्शन में आपका हो सकता है कि चार पांच स्पोर्ट्स का नाम दे देगा, पूछेगा कि इसमें से कौन सा स्पोर्ट जो है वो इसमें लिंक्ड है। तो स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स के अंदर में आप देख लीजिए badminton, boxing, athlete, archery, cycling, fencing, hockey, judo, rowing, shooting, swimming, table tennis, weight lifting, wrestling, football and traditional sports, ये सब है, क्रिकेट नहीं है, ठीक है। ठीक। Next Khelo India youth games, ये एक्चुअली क्या है तो फर्स्ट इवेंट जो है 2018 में शुरू हुआ था। ये सालाना होता है, january febuary के टाइम में होता है। Multi disciplinary grass root games है। मुद्दा क्या है कि इनको टैलेंट हंट करना है ग्रास रूट से। बच्चे जो हैं सत्रह ईयर्स तक जो अगर उनको लेना है भाग, तो कॉलेज वाले स्टूडेंट्स भी लेते हैं, जैसे अंडर सेवनटीन तो अंडर ट्वेंटी वन सॉरी, तो उन सब का ग्रास रूट में जो है टैलेंट हंट करने का ये काफ़ी एक अच्छा मुहिम 2018 से शुरू हुआ है।
Next, China lay claims on entire Galwan valley. अब देखिए इसमें क्या उन्होंने फंडा लगाया, हमने कल ही एडिटोरियल में परसों डिस्कस किया था कि वो मैप नहीं बताते हैं उनका कि क्या मैप है उनका। तो मैप उन्होंने अब बताया है, मैप उन्होंने क्या बताया है कि ये देखिए ये मैप है, ये उन्होंने बताया कि जिंग डायनेस्टी था उनका पहले, ठीक है। जिंग डायनेस्टी का आप देख सकते हो कि 1644 से लेके 1911 तक उन्होंने राज किया था, और ये उनका जो है बाउंड्री है, ये यहाँ से ये बाउंड्री आप देख सकते हो कि पूरा ये अक्साई चीन तो आता है, उत्तराखंड का भी बहुत ज़्यादा भाग ये अंदर ले लेते हैं, और आपका ये इधर में उत्तराखंड का बहुत ज़्यादा भाग, सिर्फ वो जांग वैली क्या गवांग वैली नहीं लेते हैं, वो उसको बहुत ज़्यादा भाग लेते हैं। नेपाल का भी बहुत ज़्यादा भाग इसमें अंदर आ जाता है, नेपाल तो बल्कि हमारा ये पूरा बांग्लादेश और ये सब में नेपाल ज़्यादा दिख रहा है। तो ये वाला अब इतना पुराना वो डायनेस्टी वाला लेकर के चल रहे हैं, तो इस हिसाब से तो इंडिया भी इधर उधर ये सारा पूरा अखंड भारत वाला सीन कर ले। <laughs> तो ये तो कोई मतलब नहीं है, मैकमोहन लाइन से हमें डिसाइड करना चाहिए था, मैकमोहन लाइन ये फॉलो नहीं कर रहे हैं। तो उनका ये जो अभी मैप वो जारी कर रहे हैं कि इस वाले मैप के थ्रू वो लेकर के चल रहे हैं अपना आइडिया, और इसी वजह से वो बोलते हैं कि अरुणाचल प्रदेश भी हमारा है और ये गवांग वैली भी हमारा है, लद्दाख भी हमारा है, तो गलवान वैली सॉरी। तो ये जो जो अब उसके बाद अब इसके ऊपर आपने मैप देख लिया, अब मैप के बाद आप सोचिए कि अब क्या-क्या पॉइंट्स हैं आपको समझ में आएंगे इसमें। जो क्लेम्स जो है वो वो ये क्लेम कर रहे हैं कि अभी फ़िलहाल जो एल एस सी जो है वो वो जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसके ईस्ट तक, ईस्ट में अभी एल ए सी है, वो ये कह रहे हैं कि एल ए सी जो है वो वेस्ट में होना चाहिए, सियोक रिवर के, सियोक रिवर भी जो हो सकता है हो सकता है उसके अंदर आ जाएगी। फिलहाल जो अभी चाइना का जो मैप है अभी फ़िलहाल करंट में वो ये है, और उसके अंदर का जो सीन है जैसे ये उनका वहाँ पे अंदर में उनका खुद का रोड जाता है, चाइना के अंदर का रोड है, ये आपका एल ए सी है, ठीक है, ये आपका एल ए सी है, ये इंडिया इंडिया के मतलब हम जो सोचते हैं एल ए सी वो ऐसा उनका एल ए सी है। चुमार इसमें हमारा अंदर आता है, चूसल ये यहाँ पे चुजूल जो है वो वैली हमारा इधर आता है, पेंगोंग लेक यहाँ है, इस जगह पे आपके वो है क्या नाम है एट फिंगर्स जो हमने कुछ दिन पहले डिस्कस करा था, एट फिंगर्स जो है इसमें भी चार नंबर तक वो चाहते हैं कि उनका हो, जैसे कि यहाँ तक वो चाहते हैं कि उनका हो जाए, ठीक है, ताकि अगर ये चार उनका हो जाए मतलब आठ से लेके चार तक, आठ सात छः पाँच ये सब जो है उनका हो जाए। तो इससे क्या है यहाँ पे अगर इनका कमिटमेंट हो जाएगा तो चुजुल वैली जो है वो उनका उसमें काफ़ी ज़्यादा वहाँ से ये हो सकता है, क्या कहते हैं उसको, कमांड हो सकता है, देख सकते हैं, गिरा सकते हैं, किसी को भी लॉन्ग शूट कर से मार सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा उनका कमांड इस जगह पे हो जाएगा, इंडिया कहीं भी नहीं रहेगा, क्योंकि ये ऊंचा जगह है ना, इस जगह पे पहाड़ है, ये नीचे वैली जो है वो थोड़ा छोटा है, ऑब्वियसली जो पहाड़ पे बैठेगा तो नीचे वैली को तो देख ही पाएगा बहुत दूर तक। तो ये उनका कब्जा करने का इरादा है। और एक गलवान वैली, गलवान वैली भी बोलते हैं, ये हमारा ही है। तो ये दोनों अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा इसमें लद्दाख में जो है वो चर्चा में है। इंडिया जो है वो रोड कहाँ से बना रहा है, इतना छोटा सा यहाँ से बना रहा है, ये दौलत बेग ओल्डी तक जाता है। दौलत बेग ओल्डी में हमारे पास एक एयरपोर्ट है और इस यहाँ तक अगर हमारा आ जाता है तो हो सकता है कि हम लोग फ्यूचर में अक्साई चीन भी ले सकते हैं दोबारा से। तो और इनका जो रोड है वो यहाँ से देखिए, यहाँ से आके बिल्कुल एकदम एकदम पूरा अंदर तक होके आगे आगे तक जाते रहता है। तो ये सारा कुछ है मुद्दा। तो अभी फ़िलहाल वो उनके वहाँ से जो जिन्होंने ये जारी किया है अपना, वो सी ए एस एस एक संस्था है, Chinese academy for social science, तो वो 1962 में भी काफ़ी ज़्यादा वोकल थे, तो अभी भी फिर से वो वोकल हैं और वो कहते हैं कि ये हमारा जो जो हमारा मैप है वो जिंग डायनेस्टी नाइनटीन सिक्सटीन फोर्टी फोर से लेकर 1911 तक गलवान वैली उसके अंदर था और कोई डिस्प्यूट नहीं है, बिल्कुल हिस्टोरिकली हमारा है और सोवियन सोवियनली हमारा वो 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 जगह है, वो वैली है हमारा, और बिना मतलब का जो है वो इंडिया उसके अंदर घुसना चाह रहा है। जिंग डायनेस्टी क्या है, क्विंग क्लिंग पता नहीं क्या होता है यार ये क्लिंग डायनेस्टी क्या है। तो इसका इससे पहले इसके मिंग डायनेस्टी को इन्होंने हथियाया था और इनके बाद जो है वो रिपब्लिक ऑफ चाइना आ गया था। तो रिपब्लिक ऑफ चाइना जो है वो इन्हीं का, इनसे रिपब्लिक ऑफ चाइना से पहले ये राज करते थे। इसका आपने मैप तो देख ही लिया है, क्या है मैप है इसका। और नेक्स्ट देखिए कि ये चाइना, ये कहते हैं कि वेस्टर्न एज जो रिवर है, चाइनीज़ का जो क्लेम है, while Chinese map shows that almost all of the Galwan river in Chinese territory are theirs, the western edge of the river where it meets the Shyok river was not shown in Chinese territory previously in earlier maps. On Friday, शुक्रवार को Chinese strategic expert border affairs and Chinese academy of social science C A S S, उन्होंने ऑफ, ये ऑफिशियल थिंक टैंक है उनका, जो क्लेम किया है कि एंटायर वैली जो है वो हमारा है और ये मल्टीपल डायनेस्टीज से जो है हमारा साथ चलते आ रहा है और ये हिस्टोरिकल राइट है हमारा, हम इसको लेंगे। इंडिया जो है वो बहुत दिन से वहाँ पे रोड बना रहा है, अरुणाचल प्रदेश में रोड बनाते रहता है, ब्रिज बनाते रहता है, हमने कुछ कभी कहा नहीं, मतलब हमें हम दिखाते थे कि ये हमारे टेरिटरी में क्यों कर रहा है, लेकिन वो कभी सुनते नहीं थे। तो ये हमारे सोवरेनिटी का हवन है, हनन है और हम लोग का ही वो ज़मीन के अंदर ये सब सारा कुछ वो नहीं कर सकता है।
फिर इंडिया की तरफ से उन्होंने ये कहा कि सब कुछ बकवास है, बिल्कुल एक्सेग्रेटेड और बिल्कुल बहुत बढ़ा चढ़ा करके और बिल्कुल कोई बिना लॉजिक का ये सब बात है। और एलएसी जो रन होता है गवांग स्लोक कन्फ्लुएंस के थ्रू, तो वो उसका जो एलएसी जो अभी फ़िलहाल जो है वो प्रॉपर एलएसी जो हम लोग ब्रिटिश के तरफ से हमें जो एलएसी जो खींच कर मिला था मैकमोहन लाइन की तरफ से, उसको हम फॉलो कर रहे हैं और उसी को हम फॉलो करेंगे। और ये कोई हिस्ट्री में अगर चाइना जाके अगर करता है तो ये कोई प्रैग्मेटिक एक चीज़ नहीं है। चाइना को अपना जो है कि ये हिस्ट्री वाला जो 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 उसका एक विश्वास है उसको छोड़ करके हकीकत के सामने आना चाहिए और उनको एलएसी जो अभी वो डिज़ायर कर रहे हैं वैसा तो अभी नहीं मिलेगा। इमीडिएट ट्रिगर ये है कि आ, हम अभी जो रोड बना रहे हैं वो बनता ही रहेगा और फिलहाल जितना भी आपका एलएसी जो आपका जिस जगह से है वो वैसे ही चलता रहेगा। चाइना क्यों, और बाकी फिर उसका वही सब लिखा है कि क्यों हुआ ये सब, क्यों ट्रिगर हो गया ये मामला, इतना क्यों बढ़ गया, तो हमने जो अभी रोड बनाना शुरू किया था उसके बाद से ये सब चीज़ शुरू हो गया, जो रोड दौलत बेग ओल्डी तक जाएगा, northern most point in Ladakh, तो ये सब सारा कुछ हम लोग चार पाँच छः दिन से डिस्कस करते आ रहे हैं, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पे जाते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल ये है कि प्रधानमंत्री मोदी जो हैं उन्होंने सर्वदलीय बैठक बैठाया था और उसके अंदर जो अभी बीस जवान जो हमारे शहीद हो गए उनके बारे में बातें हुई थी और उन्होंने कहा कि वो मरते मरते मतलब मारते मारते मरे और वो उन्होंने जिसने भारत माता के ऊपर आंख उठाने की चेष्टा की उनको उन, वो बदला ले करके और अपना जान निछार किया है, तो इसमें कोई ऐसा नहीं है। और बहुत सारे क्वेश्चंस थे, जैसे सोनिया गांधी ये कह रही थी इंटेलिजेंस फेलियर है क्या, तो उसका जवाब राजनाथ सिंह ने दिया कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है। बाकी जो पंद्रह पॉलिटिकल लीडर पार्टीज़ थे उन सब ने सपोर्ट किया कि हाँ अगर अगर कुछ सिक्योरिटी पर्पज़ पे अगर कुछ आता है तो आप चाइना को जवाब दीजिए, हम उसके सपोर्ट में हैं, और जो प्रॉपर जो स्टेटस को था हमारा april वाला उसको वापस लेकर के रिस्टोर कीजिए। डिटेल में ऐसा कहा गया था कि आप आओगे तो हम डिटेल में बताएंगे कि आपके वो उसमें क्या हुआ है, मतलब सिक्योरिटी क्या क्या कंसर्न्स हुए, किसके बाद क्या हुआ, बिल्कुल क्रोनोलॉजी में समझाया जाएगा कि जो एलएसी है वहाँ पे हुआ क्या है एक्चुअली। तो यही बाकी सब पार्टी के मेंबर्स बोल रहे थे कि हमें बताना चाहिए कि क्या क्या हुआ है। तो जब जैसे ही वो मीटिंग स्टार्ट हुई तो जयशंकर जो है, डॉक्टर जयशंकर जो हमारे पूर्व, जो हमारे अभी फ़िलहाल आपके एक्सटर्नल affairs मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने प्रॉपर प्रेजेंटेशन दिया, उन्होंने बिल्कुल प्रॉपर डिप्लोमेटिक इश्यूज़ बताएं, सिक्योरिटी चैलेंजेस बताएं कि हमारे जो बॉर्डर पे क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकता है। और उसके बाद जो है कि जो क्वेश्चन आंसर्स, जितने भी जो क्वेश्चंस करने थे वो श्री राजनाथ सिंह ने सारे कुछ क्वेश्चंस और आंसर्स लिए दिए। और फिर लास्ट में प्रधानमंत्री श्री मोदी ने वो एक, एक एंडिंग कोट उन्होंने एक, एक स्पीच दिया और फिर उसके बाद सारे जो मीटिंग है वो ख़त्म हो गया। तो जो एजेंडा था मीटिंग का वो वो ये बताए थे कि सीक्वेंस वाइज इवेंट्स बताएंगे और किसके बाद क्या हुआ सब कुछ हुआ। लेकिन जब बाहर निकले सारे मतलब अपोजिशन लीडर से बाद में न्यूज़पेपर वालों ने बात करा तो वो ये बताएं कि देखिए सिर्फ खाली डिटेलिंग हुआ था ब्रीफ ऊपर ऊपर से, जैसे न्यूज़ चैनल के टाइप से। अगर डिटेल में कुछ हुआ था तो सिर्फ वही हुआ था कि फॉरेन affairs मिनिस्टर जो थे उन्होंने प्रेजेंटेशन जो दिया था वही सिर्फ एक डिटेल में बताया था उन्होंने, बाकी सब तो सिर्फ ब्रीफिंग ही था। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने क्लोजिंग रिमार्क में ये कहा कि अभी फ़िलहाल आप देखिए कि इम्प्रूव हुआ है हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर और ये जो सप्लाई लाइन इम्प्रूव हुआ है, इंफ्रास्ट्रक्चर जो इम्प्रूव हुआ, हम रोड बना रहे हैं, जिस वजह से अब जो है हम लोग वहाँ पे बॉर्डर लाइंस में हम लोग और भी ज़्यादा बढ़िया तरीके से वहाँ पे पेट्रोलिंग कर पाते हैं और जितने भी कैपेसिटी है हम लोग उसको और भी ज़्यादा इन्हेंस होते जा रहा है हम लोग का टाइम टू टाइम, और पहले वाली बात नहीं रह गई है। और सोनिया गांधी ने भी जो कहा था कि इंटेलिजेंट फेलियर है क्या, तो उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा कुछ भी इंटेलिजेंट फेलियर नहीं है और हम लोग बिल्कुल प्रॉपर एक इंच भी अभी हमारा वहाँ पे से कोई ना वो कोई अंदर आया है ना हमारा वहाँ पे कोई बैठा हुआ है, और बिल्कुल बॉर्डर जो पहले जैसा था वैसे ही अभी फ़िलहाल है। हाँ, टेंशन चल रही है, हो सकता है कुछ दिन में ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट आर्टिकल जो है लद्दाख पे फेस ऑफ में जो Deve Gowda ने, जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने एक लेटर लिखा है हमारे श्री नरेंद्र मोदी को। तो उन्होंने ये कहा है लेटर में कि पहले तो उन्होंने प्रशंसा करी है कि आपने जो अभी सर्वदलीय बैठक बैठाया तो वो काफ़ी अच्छा था, आप दूसरे पार्टीज़ का भी सुन रहे हो, ये पहली बार इसका हुआ है तो काफ़ी अच्छा लगा हमें, इसके लिए बधाई। दूसरा बात ये कि ये इसके लिए विरोध जता रहे हैं कि इकोनॉमिक बॉयकॉट जो आप कर रहे हो अभी गलवान वैली क्लेसेस को लेकर के, वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका जो प्रो जो जो नतीजा है वो बहुत प्रॉब्लमेटिक आगे चल के हो सकता है। ये इससे इंकरेज होगा आपका इकोनॉमिकल इकोनॉमिक बॉयकॉट, जो कि सिर्फ इंडिया में ही नहीं हो सकता है, बाहर में भी हो हो सकता है। आप अगर बाहर के देशों का अगर चीज़ें बॉयकॉट करोगे तो आपका भी हो सकता है कि आगे मतलब दूसरे देशों में आपकी चीज़ों को बॉयकॉट करना शुरू कर दे। तो अभी इस टाइम पे जब हमारा इकोनॉमी इतना डाउन है तो आपको प्रैग्मेटिक होने का ज़रूरत है, मतलब चीज़ों को बिल्कुल लॉजिकली और प्रैक्टिकली सोचने का ज़रूरत है। ये नहीं कि इमोशनली भारत माता की जय बोलकर और आत्मनिर्भर बनाते रहो। वो और भी बात ये कहते हैं कि मीडिया जो है आज के डेट में कौन मीडिया क्या बोलता है, सच बोल रहा है नहीं बोल रहा है, इसके ऊपर भरोसा करना बहुत मुश्किल है। तो आप जो है वो बिल्कुल वहाँ से क्लियर कट वहाँ से सेंटर से आप न्यूज़ को आ, प्रसारित कीजिए। वो नहीं हो तो अपना जो सरकारी पीआईबी जो है और डीडी नेशनल है, ऑल इंडिया रेडियो है, उसके थ्रू ही आप सारा कुछ मैसेज जो है वो क्लियर कट बताइए जनता को, क्योंकि ये जो रिवेंज वाला प्रोवोकेशन जो अभी चल रहा है, रेथोरिक जो चल रहा है पूरे इंडिया में मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के अंदर, तो ये इस तरीके का जो चीज़ है वो आपको जा मतलब लाभ नहीं देगा और इन्फॉर्मेशन की कमी से हो सकता है कि कुछ पॉलिटिशियंस भी कुछ ऊपर नीचे बोलें, तो अभी जैसा सिचुएशन है इतना नाजुक, हो सकता है कि और भी प्रॉब्लम आ जाए। तो जिस वजह से वो कहते हैं कि बिल्कुल आपका जो अभी लैंग्वेज होना चाहिए बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए। अपोजिशन लीडर्स भी जो हैं उनको भी अभी बिल्कुल संभल के सब कुछ बोलना का ज़रूरत है, क्योंकि अभी जब वॉर सिचुएशन जब सर पे होता है तो दोनों कंट्रीज़, उन दोनों कंट्रीज़ के जितने भी जो बड़े लीडर्स हैं उनके वर्ड्स को रीड करती है। तो ठीक है, उनका ये मतलब नहीं है कि मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप क्वेश्चंस मत पूछिए, डेमोक्रेसी में क्वेश्चन पूछना बहुत अनिवार्य है, लेकिन फ़िलहाल आप इशू को, मुद्दे को समझिए कि कितना गंभीर मुद्दा है और इसमें किस तरीके से आपको आगे बढ़ना है। वो आगे ये भी कहते हैं कि पॉलिटिक्स जो है आर्म्ड फोर्सेस का, मतलब उसको पॉलिटिक्स में आर्म्ड फोर्सेस को आप सम्मिलित मत कीजिए ज़्यादा, क्योंकि ये आगे चल के बहुत डेंजरस हो सकता है। पॉलिटिक्स और आर्म फोर्सेस का जो सीन है आपका, वो इतना ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है कि आप देखिए कि बहुत जगह पे सत्ता पलट हो जाता है। अगर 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 आर्मी चीफ जो हैं वो अगर ज़्यादा उनका रेलिवेंस होने लग जाए और उनको पॉलिटिक्स में ज़्यादा शामिल करने लग जाए, तो उनका मन में हो सकता है कि सत्ता पलट वाला, कूप वाला जो है वो इच्छा बनना शुरू हो जाए। नेक्स्ट आर्टिकल है, लास्ट आर्टिकल है हमारा, लद्दाख फेस ऑफ में रसिया जो है वो अंदर अंदर सीक्रेटली इंडिया और चाइना का जो टेंशन है उसको कम करने की कोशिश कर रहा है। ऐसा The Hindu के संवाददाता को पता चला कि रशिया जो है उसके काफ़ी हाई स्टेक्स हैं इस वाले मतभेद में जो इंडिया और चाइना के बीच में हो रहा है। क्यों? क्योंकि आप देखिए कि बिहाइंड द सीन अगर वो नहीं करेगा ये सारा कुछ टेंशन कम, तो अभी फ़िलहाल रशिया को कोई यूएसए, यूरोपियन कंट्रीज़ उतने ज़्यादा उसको बहुत सारे सैंक्शंस उसके ऊपर अभी भी फ़िलहाल भी है और उन, उतना ज़्यादा ट्रेड उनके साथ होता नहीं है। जो उनका ट्रेड है, जो अब कैसे जो मिसाइल्स बेचता है इंडिया को, चाइना को वो अपने एयरक्राफ्ट बेचता है, तो इंडिया और चाइना के थ्रू ही उसके बहुत ज़्यादा ट्रेड लिंक्स हैं और इधर साउथ एशिया पैसिफिक रीजन में है। तो अगर इंडिया चाइना में अगर मतभेद हो जाएगा, ये अगर आपस में लड़ लेंगे तो दोनों का इकोनॉमी जो है बहुत ज़्यादा डाउन हो जाएगा। तो डिमांड जो है इनका जो पर, जो बाइंग कैपेसिटी है वो भी काफ़ी कम हो जाएगा। तो जिस वजह से वो नहीं चाहता है रशिया कि उसका जो मार्केट है वो बिल्कुल ख़राब हो। और दूसरा कल्चरल टाइज़ भी हैं, जैसे अभी चाइना के साथ उसका काफ़ी अच्छा टाइज़ बन चुका है उतने दिन के बाद से। 1962 में वो हमारे तरफ से वोकल था। अब इस टाइम पे अगर वो ऐसा श्योर नहीं है कि वो हमारे तरफ से वो होगा कि नहीं होगा इस बार, लेकिन बहुत ज़्यादा चांस है कि वो हमारे तरफ से ही रहेगा। तो वो उसकी जो जो चाइना के साथ जो टाइज़ हैं वो हो सकता है कि उसमें ख़तरे में आ जाए। तो जिस वजह से जो वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर्स जो हैं वो जिस दिन हमारा ये विवाद हुआ था सोलह जून को, उसी दिन शाम को जा कर के वहाँ के डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर जो है हमारे एम्बेसडर जो है इंडिया के रशिया के अंदर, डी बाला वेंकटेश वर्मा, तो उनसे जाके वो मिले थे और इसके बैकड्रॉप में वो बात किए थे कि उस दिन जो जितने ट्वेंटी इंडियन सोल्जर्स जो जिनकी शहादत हो गई है, तो क्या हुआ मामला, आगे क्या करना है, ये सारा कुछ वो पूछ वूछ के और उसके बाद आगे गए थे। इसके बाद उन्होंने कुछ एक ऑफिशियल कोई स्टेटमेंट नहीं दिया था, कोई स्पीच नहीं दिया था, लेकिन हाँ जो वहाँ के सोर्सेस हैं कुछ ऐसा जो बताए हैं जो The Hindu को कि मॉस्को जो है उसके काफ़ी हाई स्टेक्स हैं इस वाले मतभेद के अंदर। तो वो ये भी कहते हैं कि अभी फ़िलहाल जितने जो यूरेशियन कंट्रीज़ जो है उसमें राइजिंग इकोनॉमी जो है इंडिया और चाइना है। तो ये ग्लोबल टाइम्स में भी ये रेटोरिक चल रहा है कि इंडिया और चाइना जो है वो काफ़ी ग्लोबल मतलब राइजिंग इकोनॉमी है और अगर इसमें हम लोग लड़ लेते हैं इस टाइम पे तो इसमें फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ यूएसए और बाकी के जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनको ही होगा, हमारा कुछ नहीं होगा। रशिया की तरफ से ये भी एक प्रॉब्लम है, वो कहते हैं कि हमारे जितने भी टाइज़ हैं उसमें काफ़ी मुख्य मुख्य भाग जो है वो चाइना और इंडिया निभाता है, जैसे कि SCO Shanghai corporation organisation, उसके अंदर कौन कौन है, इंडिया, पाकिस्तान, रशिया और चाइना। तो वो भी अगर ऐसा हो जाता है अगर फिलहाल लड़ाई, तो वो वेस्ट के तरफ में ज़्यादा उनको फ़ायदा हो जाएगा। ये सब जो हमारे पास एससीओ है, फिर आपका और भी एशियान है और ये सब ब्रिक्स जो समिट है इमर्जिंग कंट्रीज़ के लिए, इकोनॉमिक्स के लिए जो हमने बनाया था, तो इसका हो सकता है आगे चल के कुछ मतलब नहीं होगा, क्योंकि अगर चाइना और इंडिया बात नहीं करेंगे आपस में, इनके दोनों बीच में इकोनॉमिक टाइज जो है वो ख़राब हो जाएंगे, तो फिर इनका मतलब जो है वो पूरे पूरे जो जो जितने भी जो मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन है उसका मतलब जो है वो बहुत ज़्यादा निरर्थक हो जाएगा। तो जिस वजह से रशिया जो है वो अपना कंस्ट्रक्टिव भाग प्ले कर रहा है back the behind the scene से। उनसे ये भी पूछा गया कि क्या ऐसा होगा कि अभी जो ये जो अभी तेईस तारीख को जो होने वाली है RIC summit, R I C RICS, जिसमें रशिया, इंडिया, चाइना तीनों भाग लेते हैं, तो उसमें इंडिया और चाइना के बारे में बातें होंगी। तो उसमें उन्होंने ये कहा कि भाई ये जो मामला है रिक्स जो आपका जो समिट है वो ट्राइलैटरल है, उसमें तीन देश और तीन देश की बातें होती हैं, वो बायलैटरल वहाँ पे वो कोई नहीं है और बायलैटरल चीज़ जो है वो वहाँ पे बात भी नहीं होगी। तो जिस वजह से आप इस तरह के क्वेश्चंस मत पूछिए। उनसे व्लादिमीर पुतिन से भी पूछा गया था ये चीज़ कि इंडिया चाइना बॉर्डर में जो जो चल रहा है मतभेद, तो उसमें क्या आपको लगता है, तो उन्होंने भी यही कहा था कि ये काफ़ी अलार्मिंग है और रशिया जो है इस चीज़ को बहुत क्लोजली वॉच कर रहा है कि और वो चाहता है कि ये जो टेंशन्स है वो जल्द से जल्द ख़त्म हो जाए इंडिया और चाइना के बीच में।
नेक्स्ट, अ, उनका एम यही है एक्चुअली अभी फ़िलहाल मिस्टर कुदाशेव जो है वो वेलकम किए हैं। वो अभी इंडिया में जो रशिया के जो डिप्लोमेट है जो इंडिया में रहते हैं, वो जितने भी हमारे प्रोसीडिंग्स हो रही है, जैसे कि जो आपस में, अ, हमारे, अ, एक्सटर्नल affairs मिनिस्टर इंडिया और चाइना के बात कर रहे हैं, और फिर हमारा वहाँ डी एक्सलेशन के लिए जो आर्मी मेजर लेवल पे जो बातें चल रही हैं, पीछे जा रही हैं उनका जो आर्मी चैनल, तो वो सबसे उन, वो कह रहे हैं हर चीज़ में ट्वीट करके वो कहते हैं कि काफ़ी अच्छा ये एक मूव है और ये चीज़ जो है वो आगे भी चलते रहना चाहिए।